मौव ब्लॉक के बर्गड कस्बे में 18 नवंबर को रामलीला कमेटी द्वारा अंतर राजय दंगल का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन राजयों के पहलवानों ने अपनी कुष्टियों से दर्शकों का मनोरंजन किया, बर्गड कस्बे में पिछले 100 वर्षों से रामलीला का आयोजन हो रहा है, इस वर्ष, बर्गड के प्रधान शैलेश शुकला ने दंगल का आयोजन किया, शैलेश शुकला, जो एक युवा और अन्याई के प्रती आवाज उठाने वाले नेता माने जाते हैं, ने एक साथी की आकस्मिक मृत्यू के कारण दंगल की तारीख एक दंगल से पहले सभी पहलवानों को प्रधान ने एक दिन के लिए रोका, उनके लिए भोजन पानी की व्यवस्था की और आयोजन की शुरुआत वीर बाबा की पूजा से की, इस पूजा में शैलेश शुकला के साथ पूर्व प्रधान व वरिष्ट भाजपा नेता श्याम पहलवान जैसे सुरेंद्र, विशाल, दिलीप, सोनू, राहुल और अखिलेश ने अपनी कुष्टी से दर्शकों को रोमान चित किया, मुख्य आकर्शन महिला पहलवानों की कुष्टी और जादूगर ग्यानेंद्र भारगव की प्रस्तुती रही, जादूगर और महिला कमेटी को 11,000 रुपए की सहयोग राशी भी प्रदान की, पहली बार, BTC महिला सदस्य ने अपनी बहु के साथ महिला पहलवानों से हाथ मिलाया और 15-20 महिलाओं के साथ दंगल का आनंद लिया। अगर कोतवाली प्रभारी निरीकशक पंकच्तिवारी और उनकी पुलीस टीम पूरे समय मौजूद रही, यदि कभी पहलवानों के बीच विवाद बढ़ता, तो पुलीस बीच बचाव करती। यह रोमांचक आयोजन दो फर एक बजे से शाम पांच बजे तक चला, जिसम दर्शकों ने उत्साफ पूर्वक हिस्सा लिया और अद्भुत कुष्टियों का आनंद लिया। चित्रकूट उत्तर प्रदेश से प्रमोद मिश्रा की रिपोर्ट देखते रहिए आपका अपना चैनल आंचलिक खबरें अपनों की खबर आप तक। देखते प्रदेश